हेई वाटिस अप गाइज वेलकम बैक तो मैं चैनल मैं हूँ गेमार गाइज संदीप और आप सबका स्वागत है एक ब्रैंड न्यू सीरीज में जिसका नाम है डेस्टीनी 2 तो बात ही है कि डेस्टीनी 2 का पहला मैंने पहली कंप्लीट किया था उसका लिंक जो वीडियो का लिंक है वो डेस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा और वो डेमो वर्शन था जिसमें पहला पूरा कंप्लीक मिशन था और अभी उसके बाद जो है हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं कैंपेंड को सो यह सकता है आपनों को पता है कि डेस्टिनी 2 नवेंबर 18 तक पुरी तरह से फ्री है ब्लिजर्ट का जो गेम स्टोर है उसमें टोटली फ्री है अथारा नवेंबर तक तो डाउनलोड कर लो जितना खेल ला है खेल लो एंड इस लाइक बटन शेर करो और चैनल को गाइस हम लोग अर्थ पर आ चुक हैं और यहां पर देखके लग रहा है कि बहुत कुछ हो रहा है ओके तो यहां पर मल्टिप्लेयर मैचेज भी होते रहता है फ्रम टाइम टू टाइम मैं जल्दी निकल जाता हूं यहां से क्योंकि मुझे कैम्पेंड खेलना है और यहां यहां पर बहुत सारे निमीज है भई मैं एवाइट करता हूं और जो मेरा मिशन है एक किसी आदमी से मिलना यहां पर और वो मुझे बतायागा मिशन क्या है तो यप लेट्स चेक दिस गाया आउट मुझे यही पर उठना है और यह खरा है बंदा और इसका नाम है कुछ नाम भूल गया मैं इसका चाय तो नहीं मिलेगी बेटा यहां पर कि यहां पर कुछ रिवार्स मिले गाइस आइस यह फ्री में मिलते हैं और राइट तो गाइस नया अब्जेक्टिव मिल चुका है देखते हैं क्या है तो मैं मैं अपन कर लेता हूं और यह मैं मैं डेस्टिनेशन अर्डरी शो कर रहा है गाइस तो यह नेक्स्ट कामपेण है और राइट गाइस तो बहुत ही बड़ा कैमपेंशन शुरू होने जा रहा है यहां पर स्टार्ट करते हैं गाइस तो नया मिशन है मिशन का नाम है कंबस्शन और मैं बस आगे जाता हूं यहांपर एनमिस को मार कर जाना पड़ेगा और गाइज यहां पर एक छोटा सा यह पाउर्फुल एनीमी था और यहां पर एक है और लास्ट एक बचा है बस ओके गाइज यहां पर जितने थे सब गए काम से अभी तो हम लोग आगे जा सकते हैं अभी लेट्स को अंदर देखते हैं क्या है मैं एक्सेकली शिर नहीं हो कहा जाना है हम लोग बाहर निकल रहे हैं तो गुड न्यूज बाकी लोग कम्यूनिकेट कर रहे हैं और राइट गाइज मैं यहां पर आया हूँ और आम शूर मैं सही जगह पर आया हूँ क्योंकि अनिमी दिखाई दे रहे हैं आल रेड़ी यहां पर दो एनमीस थे अंदर चले गए दोर के एकडम यहां पर आ गया अरे यह तो हाथ में क्या लेकर आए तलवार लेकर आया है यह पहली पर देखा है इनके हाथों में गंस होते हैं लगता है यह देर से भी मरते हैं मतलब जल्दी नहीं मरते थोड़े अलग है है और राइट गाइज यहां तक तो ठीक है मैं उपर से जाता हूँ यह रास्ता लेता हूँ हाई ग्राउंड और राइट यहां तक तो ठीक है सब और राइट गाइज बहुत सारे ने मीच चाहिए यहां पर यह सामने आ गया यह घुसा ही दिया रही यार शिट और राइट हेट एक के बाद एक सब लोग मढगे लगता है तो नहीं यहां पर एक है एक बंदा ख़रा है गन लेकर वेट कर रहा है कब मैं सामने जाओंगा कब यह मारेगा नहीं होने वाला है बच्चू तो मुझे माइन के उपर जाना है मतलब मैं एक्चुली अंडर ग्राउंड हूँ आइधि उपर जाना पड़ेगा तो मैंने एलिवेटर बुला लिया है देखते हैं एलिवेटर आता है यह नहीं आता है ओ शिट यार यह तो टूटी गया वाट दा है येस नया रास्ता डूनना है अभी सो यहां पर देखता है यहां पर गेट ओपन करने का कोई स्विच है ओके गेट खुल भी खुल भी गया ओ फॉलन इनसे अभी ओके इनको फेस करना है फॉलन नाम है स्कैवेंजर्स अफ दा हाइस्ट ओर्डर अरे यार यही पर हैं यह लोग भाग रहे हैं यह भाग नहीं रहे हैं सौरी मेरा काम थोड़ा इजी हो गया लगता है एक छोटा सा बॉस था उसको मार रहा है पहली बॉस को पहले मारते हैं तो काम इजी हो जाता है ओ ग्रेनेर बार रहे हैं यह लोग यह बॉस अभी तक गया नहीं है गाइस यही पर है देट गाइस नोट डेट येट ओ इसको मार भी रहला मैंने है और राइट और राइट ओ इसने घुसाई दिया लेकिन चलो कोई बात नहीं गाइस अभी तक तो सब ठीक है एमो भी मिल चुका यहां पर मुझे नीचे जाने की जरुद नहीं है ओके यही से जाना है देख के लग रहा है और राइट अभी नीचे जाना पड़ेगा गाइस यह थोड़ा अंदेरा है अंदर टनल नीचे तक जाता है कि ओके तो यहां पर रिस्पाउन पॉसिबल नहीं हो पाएगा इसका मतलब एनिमी बहुत जादा होने वाले हैं यहां पर चेक आउट करते हैं गाइस कोई बात नहीं और यहां पर मुझे एक स्नाइपर राइफल मिल चुका है जो मैं कि ओके मैं यूस कर सकता हूं या नहीं मुझे पता नहीं ओके तो यह मतलब मैं बाद में यूस कर सकता हूं अभी नहीं कर सकता सो अभी जो है उसी से काम चलाना है और याइज यहां पर रोबोर्स भी बहुत ज़्यादा है और याइज मेरा है मेरा हेल्ट एक दम कम उचुका है अरे याइज यह रोबोर्स आते हैं अरे ग्रेनेर छोड़ दिया और राइट एक ग्रेनेर मारा है मैंने अभी देखते हैं ओ एक साथ सब सब खतम होगए गाईस यहां पर है अरे और भी आ रहा है यह आते कहां से है अरे यह छुप गया पत्थर के पीछे यह और भी आ रहा है अरे यार यह तो मतलब हदी हो गई ओके अभी सेफ है नीचे जा सकता हूँ देखते हैं गाईस ओके मुझे आमो चाहिए बहुत सारा आमो पर रहा है नीचे ब्लू कलर का है वाइट कलर का है इसका मतलब क्या है मुझे पता नहीं अबट मैं लेने वाला हूँ यस मैं सही था एमो है ओके तो मुझे इस तरफ जाना है अभी और राइट गाईस यहां सी जाना है सही था मैं तो मैं और भी नीचे जा रहा हूँ एक्चुली और राइट गाईस यहां पर एक ग्रूप है अनिमी का आई थिंक मैंने कुछ को मारा है भी वो और एक बंदा है यह अकिला खरा है चलो यहां तक तो ठीक है और राइट गाईस वी आर मूविंग इन ओके मुझे यहां से जाना है और यहां पर लेजर से हैं एक सेकंड एक सेकंड यह क्या है तो मैं डेस्ट्रॉय कर सकता हूँ इन लेजर ग्रेनेट्स को ओ शिट यह क्या है बहुत ही समल कर जाना है डेस्ट्रॉय करते हुए जाना पड़ेगा चलो यार यह अच्छा हो गया नहीं यहां पर और भी है अगर निकल आया किसी भी तरह आख और यहां से आगे जाना पर गाइस देखते हैं यह बड़ा सा ओपन एरिया है शिट गाइस लगता है यहां पर एनिमीज होंगे बहुत सारे ओके अभी तक तो सब ठीक है कोई है नहीं इधर और गाइस एक एलिवेटर है मैं मुझे यह ठीक नहीं लग रहा है मतलब सब चुप चाफ है कोई नहीं है यहां पर और मैं एलिवेटर ढून रहा हूं देखता हूं मैं यहां पर स्विच है आँ कॉल एलिवेटर कॉल कर पाया हूं या नहीं अरे यार यह क्या क्या आ रहा है सामने से प्रोंग। पस्ग्रत थातों और करें मुदम का तो भी हीए members और सौर्वjem करें इस लैंन डेलिवेo जाहँ मैं पर बहुत सारे नहीं जाए मॉर्स नहीं मैं मॉर। गाइज मुझे चारों तरफ से घेर लिया है ओके यह बंदा गया और मैं हेड्शॉट लेने की कोशिश कर था हूँ ओके चलो यह बंदा भी गया देखिए नहां पर एक प्राब्लेम है कि यह जो है इसको डेस्ट्रॉय करना बहुत ही ज़री है और राइट गाइज यह जो बॉल है जो भी था यह डिस्ट्रॉय हो चुका है और राइट गाइज यहां तक सब ठीक ठाक चल रहा है गाइज I'm not sure सब लोग मरे हैं या नहीं मरे हैं मतलब और भी हो सकता है इनेमीज एक्चुली सब नहीं मरे हैं और मेरे पास रॉकेट लॉंचर अभी भी है मैं इसे यूस करता हूँ यह चाही है इस बॉल को डिस्ट्रॉय करने के लिए एंड इस तन गाइज उरा दिया बॉल को यहां पर और एक बॉल है तो गाइज we are not done yet इस बॉल को डिस्ट्रॉय करना है और उसके बाद ही लगता यह खतम होने वाला है ओके यह बॉल थोड़ा जल्दी डिस्ट्रॉय हो रहा है मतलब पहले से थोड़ा पास डिस्ट्रॉय हो रहा है यह खतम होई जाएगा कोई बात नहीं मैं और यह आगे हैं फिर से यह ड्रोन जैसे हैं आजाते हैं और राइट गाइज यह ड्रोन फिर से परेशान कर दें मुझे अब अब बात आप मुझे लगता है अब ही मुझे लगता है अम लोगोने वने कंप्लिट किया अब okay guys , so power back we have power back up now elevator is coming and I am going to go up I think that's it enemies are coming in front but I think I am safe right now and lift is going up ground level keep moving अंदर ना घुच जाए तो अंदर प्रॉब्लम हो जाएगी और यह अलिवेटर जादा स्ट्रॉंग नहीं लग रहा है तो मैं शूट कर सकता हूं अंदर से ओ यह क्या हो रहा है वही किस तरह का साउंड है मुझे पसंद नहीं आ रहा है कि यहां पर कोशिश किया जा रहा है मुझे पकरने की लेकिन लगता नहीं successful हो पाएंगे यह चलो ठीक है अब तक तो सही है अबस सूपर पहुंच नहीं वाले गाइस पहुंचे के नहीं आइधिंक पहुंच गया भी और यह यहां से खुलने वाला है उल्टे ऑपोसिट डिरेक्शन में खुल गया है और राइट तो मैं पूरा बहार आ चुका हूं और राइट गाइस तो आइधिंक यह मिशन कंप्लीट हो चुका है और आइधिंक यहां पर और कुछ नहीं है देखना पड़ेगा थोड़ा कंफर्म करते हैं तो अभी उस बंदे से मिलना है हॉथर्ण नाम है और राइट यह छोटा सा कर्सीन है यहां पर हो सकता है लंबा हो देखते हैं तो यह स्टोरी का कंटिनुएशन है गाइस यहां तक सब ठीक ठाक है वेपन्स को अप्डेट किया जा सकता है गाइस यह मैं बोनला भूल गया एक्चुली आ तो बेसिकली जब आप मिशन कंप्लीट करते हो कोई भी मिशन आपको अप्डेट पॉइंस मिलते हैं और अप्डेट पॉइंस आप यूज कर सकते हो और राइट तो यह जवाला नाम का कैरेक्टर है जो बात कर रहा है जवाला इस एलाइज इन लोगों ने सोचा था मर गया हुगा लेकिन यह बंदा जिंदा है और यह ड्रोन है मेरा परसनल इसको घोस्ट कहा जाता है यह पुरा आर्टिविशेल इंटेलिजेंस जैसा है बलब एक्सेक्टली वैसा ही है और तो इन लोगों का रोल अभी तक खत्म नहीं हुआ है आगे जाकर भी मिलेंगे आइम शूर और गाइस तो मैं वीडियो को खतम कर रहा हूं यहाँ पर यह कैमपेण का एक बड़ा मिशन था जो कंप्लीट हुआ है और इसके बात कैमपेण को कंटिन्यू करूंगा मैं तो बस अगर वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक जरूर करना शेयर करना और अगर आप प दूटी ब्लैक ऑफ्स 3 चालू है तो उसके एक या दो मिशन रहे गए हैं जो मैं कंप्लीट करने वाला हूं बहुत ही जल्दी और जो नेक्स्ट वीडियो आगया वह देस्टिनी 2 का ही होगा और उसके बाद मैं ब्लैक ऑफ्स 3 का कंप्लीट करूंगा लास्ट मिशन तो ब